नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे पालक के कापा बनाने की विधि। palak ka kapa उत्तराखंड का बहुत ही मशहूर और लजीज व्यंजन है। ना सिर्फ लजीज है बल्कि ये बहुत ही पौष्टिक भी है। palak ka kapa बनाने के लिए ताज़ी पालक की पत्तियों को काट लेना है और इसके लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी सूखी लाल मिर्च, मेथी दाना, नमक, जीरा धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और आटे के घोल की। अब देखते हैं कैसे बनाया जाता है palak ka kapa.
डाला था पालक के कापे के लिए और ये है साबुत लाल मिर्च। इसका स्वाद ही बिल्कुल अलग आता है। इसमें गर्म होने के बाद हमने यहाँ पर मेथी दाना और डाला है जीरा। ये हमारा स्वाद अनुसार हल्दी, स्वाद अनुसार घर में बना हुआ धनिया पाउडर, स्वाद अनुसार गरम मसाला आप डाल सकते हैं। ये हमने जो अभी पालक काटे थे वो इसमें डाल दिए हैं। नमक आपको ज़रूर इसमें डालना है। हमारे घर में चार सदस्य हैं, इसीलिए हम चार का बना रहे हैं। आप लोग अपने हिसाब से इसमें पालक डाल सकते हैं। चार जनों के हिसाब से ये पालक काफ़ी है, क्योंकि भटिये और झोली के साथ ये खाया जाएगा। कापे में हमने अपना जो गेहूं के आटे का जो घोल था वो मिला दिया है और अब हम इसको कम से कम पंद्रह से बीस मिनट तक पकाने के लिए छोड़ देंगे। इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इतनी ही रखनी है आप लोगों को, ताकि पतला पतला palak ka kapa बड़ा स्वाद दे। आयरन से भरपूर आज हमारे घर के सदस्य खाएंगे इसको।